हेलो फ्रेंड, मैं SHEFALI JAIN 360 के डिजिटल प्लेटफॉर्म में आपका स्वागत करती हूँ। आज मैं आपको एक नया टॉपिक पढ़ाने जा रही हूँ जिसका नाम है RELATION। ठीक है, टॉपिक का नाम है अपना RELATION, हिंदी में जिसे अपन संबंध बोलते हैं। टॉपिक पर मैं सबसे पहले मैं इसका INTRODUCTION दूंगी कि RELATION क्या होते हैं, कैसे अपन उसको डिनोट करते हैं, कैसे टाइप के क्वेश्चन बनेंगे और कैसे इसको सॉल्व करना है, पहले अपन ये सीखेंगे। इससे पहले RELATION को पढ़ने से पहले मैं आपको कुछ सिंबल पढ़ाना चाह रही हूँ कि सिंबल का मीनिंग क्या होता है, क्योंकि क्वेश्चन में कुछ सिंबल मैं आपको यूज़ करूँगी, है ना। तो मैं यहाँ पर डिफाइन कर रही हूँ। पहला सिंबल की बात करते हैं, ये होता है बिलोंग्स टू का सिंबल, ठीक है। उल्टा ई, ये होता है देयर एग्जिस्ट का। उल्टा ए, ये होता है फॉर ऑल का, ठीक है। ये सी और एक लाइन खींचनी है आपको, सिंबल अच्छे देखना है, सी बनाना है, एक लाइन खींचना है, तो उसको बोलते हैं बिलोंग्स टू। उल्टा ई, ये अपन ऐसे बनाते हैं तो उसको बोलते हैं देयर एग्जिस्ट का सिंबल। फॉर ऑल, उल्टा ई फॉर ऑल की बात करना है। कुछ सेट की बात करती हूँ, सेट ऑफ नेचुरल नंबर पढ़े होंगे आपने, सेट ऑफ रियल नंबर पढ़े होंगे, है ना। तो यहाँ पर ये चीज़ भी डिफाइन करेंगे, क्वेश्चन में यूज़ हो सकता है कि सेट ऑफ रियल नंबर है या नेचुरल नंबर है, तो आपको कैसे डिफाइन करेंगे। तो यहाँ सबसे पहले एन, एन सिंबल डिनोट कर रहा है सेट ऑफ नेचुरल नंबर को। किसको डिनोट करेगा? Set of natural number, Hindi में बोलते हैं, अ, प्राकृतिक संख्याएं, ठीक है। तो यहाँ पर इसको डिफाइन करें तो ये वन से स्टार्ट होते हैं। नेचुरल नंबर कहाँ से स्टार्ट होते हैं? वन से, सो वन तक चलेगा, इन्फिनिटी तक। फिर आता है आर, आर डिनोट करता है रियल नंबर को, रियल नंबर यानी सेट ऑफ किसका बोल सकते हैं? रियल नंबर का। किसका होगा? सेट ऑफ रियल नंबर, ठीक है। रियल नंबर बात करते हैं, real number negative zero positive value, negative value positive value, और जो पॉइंट वाली डिजिट होती है डेसिमल प्लेस वाली, वो भी किसमें इंक्लूड होती है आपकी रियल नंबर। जिससे लिख रही हूँ मैं two point five, two point six, zero point, जितनी पॉइंट वाली डेसिमल प्लेस वाली वैल्यू होती है वो भी क्या होती है तुम्हारी सेट ऑफ रियल नंबर में आती है। फिर आई को नोट करते हैं कैपिटल आई, या कहीं कहीं जेड से भी नोट करते हैं। ये सेट ऑफ किसको नोट करता है? इंटीजर को। किसको? इंटीजर। इंटीजर को हिंदी में बोलते हैं पूर्णांक। क्या बोलते हैं? पूर्ण अंक। यदि इसका संधि विच्छेद करें, पूर्ण अंक, पूर्ण प्लस अंक, ऐसा अंक जो खुद में कैसा हो, पूर्ण हो। तो इंटीजर का मतलब है जो डिजिट परफेक्ट फॉर्म में हो, यानी यहाँ पर पॉइंट वाली डिजिट नहीं आएगी, नेगेटिव वैल्यू आ सकती है, जीरो भी आएगी और प्लस भी आएगी, बट क्या नहीं आएगा यहाँ पर, पॉइंट वाली वैल्यू नहीं आएगी। जैसे टू बात कर रहे तो टू आपका क्या है, रियल नंबर भी इंटीजर है, नेचुरल में भी आएगा। टू पॉइंट फाइव की बात करें तो टू पॉइंट फोर पॉजिटिव है, वो रियल में जाएगी, इंटीजर में नहीं जाएगी। फिर आता है क्यू। क्यू किसको नोट करते हैं? रेशनल नंबर को।
जिसे हिंदी में परिमेय संख्याएं बोलते हैं, जो अपन पी अपॉन क्यू के डिनोमिनेटर न्यूमरेटर के फॉर्म में, अंश बटे हर के फॉर्म में लिखते हैं। और यहाँ पर क्यू कैसा होता है, does not equal to zero, ठीक है। ये आपका रेशनल नंबर। ये सिंबल आपको अच्छे से आना चाहिए क्योंकि क्वेश्चन में सिंबल का यूज़ बहुत है। यदि क्वेश्चन में पूछा सेट ऑफ नेचुरल नंबर तो अपन सारे एलिमेंट नेचुरल में लेंगे। यदि, अ, रियल की बात तो रियल, आई तो इंटीजर, क्यू तो रेशनल नंबर। बिलोंग्स टू का मीनिंग समझते हैं। जैसे मैंने बोला एक एक एलिमेंट है वो कैपिटल एक्स का, जैसे मैं डिफाइन करूँ वन ए किसमें बिलोंग कर रहा है, कैपिटल एक्स, एक सेट लिया मैंने कैपिटल एक्स, एग्जाम्पल फॉर्म में ले सकते हैं, ए बी सी तीन एलिमेंट है सपोज करो सेट। मैं लिखूँ ए बिलोंग्स टू एक्स, यानी ए किसका पार्ट है, एक्स का। देयर एस का मतलब एक एलिमेंट की बात करते हैं, ए किसमें जा रहा है, एक्स में। देयर एग्जिस्ट एक ए एलिमेंट है वो किसका पार्ट है, एक्स का, ऐसा भी बोल सकते हैं। अब यहाँ पर क्या होता है, फॉर ऑल, फॉर ऑल में सारे एलिमेंट की बात करें, for, for all A belongs to X, सारे ए किसमें जा रहे हैं, एक्स में। अभी एक की बात कर रही थी देयर एग्जिस्ट में, फॉर ऑल में सारे एलिमेंट, ये इसकी मीनिंग होते हैं, तो आप अच्छे से रखना सिंबल कैसे यूज होते हैं, ठीक है। तो इसकी अब डेफिनेशन पे आते हैं कि अपन को डेफिनेशन कैसे पढ़नी है। एक और सिंबल है एस टी डॉट, मैं यूज़ करूँगी जिसे अपन सच दैट बोलते हैं। क्या बोलते हैं, सच दैट. डबल डॉट का मीनिंग भी सच दैट ही होता है, ठीक है। हिंदी में बोलते हैं इस प्रकार, डबल डॉट जो बने रहते हैं एलिमेंट के बीच में, ये डबल डॉट, इसका मीनिंग है सच दैट, ठीक है। तो अब डेफिनेशन आते हैं। तो सबसे पहले डेफिनेशन आएगी रिलेशन की। रिलेशन होता क्या है, हिंदी में अपन बोले परिभाषा संबंध की। जिसे अपन नॉर्मल, अ, दो पर्सन के बीच में रिलेशन डिफाइन करना चाहें तो एक व्यक्ति के बीच में दूसरे व्यक्ति से क्या रिलेशन में है या क्या संबंध है, कि यदि एक लड़की के और पापा के बीच में, अ, रिलेशन डिफाइन करें तो वो उसकी बेटी होगी, पापा की वो बेटी क्या बेटी होगी लड़की, और लड़की के वो पापा क्या पापा होंगे। तो यानी कि स्टेटमेंट जो अपन बोलते हैं कि ये लड़की उस पर्सन के क्या है, फादर हैं या सन हैं या ब्रदर हैं, तो ये जो वर्ड अपन बोलते हैं वो क्या कहलाता है, रिलेशन। तो अब यहाँ पर अपन जो पढ़ रहे हैं वो अपन सेट थ्योरी पढ़ रहे हैं। सेट में अपन मैथ्स में पढ़ सकते हैं, मैथ में एक सेट का दूसरे सेट से क्या रिलेशन है। तो यहाँ पर डिफाइन करा है the relation from a set A, एक सेट को डिफाइन करा है ए से, to, to the set B, यानी अपन को, अ, एक रिलेशन डिफाइन करना है ए सेट के एलिमेंट का बी सेट के एलिमेंट से क्या रिलेशन है। वी ऑलवेज नीड अ एक statement which connect the element A with the element of B. उनने बोला मुझे ए एक सेट है उसको मुझे बी के सेट से क्या करना है, कनेक्ट करना है, तो उसमें एक रिलेशन फॉलो कराना पड़ेगा। यानी मुझे एक स्टेटमेंट बोलना पड़ेगी कि ए सेट बी के एलिमेंट के साथ क्या है, लेस देन के साथ है, ग्रेटर देन है, जो भी ऑपरेशन हो सकते हैं मैथ्स में अपन ऑपरेशन डिफाइन कर सकते हैं। तो ये जो अपन स्टेटमेंट बोल रहे हैं वो स्टेटमेंट ही क्या करेगा, इसको कनेक्ट करेगा ए के एलिमेंट को बी, वो क्या कहलाएगा उसका रिलेशन।
एग्जाम्पल फॉर्म में डिफाइन करा है, let A equal to one three five nine and B equal to zero two four eight. Set को हमेशा करली ब्रैकेट में नोट करती है, आप अच्छे से ध्यान रखना। We are two given set, क्या है, दो सेट है। अब यहाँ पर डिफाइन करा है, now suppose, uh, support our relation from the set A to a set B is express the statement is less than, किसका है, लेस देन का, तो उन्हें डिफाइन करा है। अब यहाँ पर, अ, रिलेशन कैसे बनाएंगे, अब यदि अपन बात करें तो रिलेशन ऐसे क्रॉस की फॉर्म में बनाया जाता है। जैसे आपने यहाँ पर बता रही हूँ मैं एग्जाम्पल फॉर्म में, जैसे मुझे ए एक सेट है, ठीक है, और बी क्या है, एक सेट है, ठीक है, एक सेट है और एक बी सेट है। अब मुझे क्या करना है, दोनों को कनेक्ट करना है, तो यहाँ पर क्रॉस करा जाता है, ए क्रॉस बी। कैसे करते हैं वो बता रही हूँ। ए क्रॉस का मतलब है ए के सारे एलिमेंट पेयर किसके साथ बनाएंगे, पहले बी के, वन टू के साथ पेयर बनेगा, वन फोर के साथ, फिर वन कंप्लीट, फिर टू का पेयर टू के साथ और टू का पेयर फोर के साथ। इतने रिलेशन पॉसिबिलिटी आ रहा समझ में। पहले वन का पेयर टू के साथ, वन का फोर के साथ, फिर टू का फोर के साथ, टू का फोर के साथ। ये आपके क्या है रिलेशन, इतने रिलेशन पॉसिबल है क्रॉस के फॉर्म में। अब मुझे रिलेशन में कौन सा रखना है, लेस देन वाला, यानी ए पार्ट किससे लेस देन हो जाए, बी पार्ट। ए पार्ट कहलाता है आपका ए, और ये सेकंड एलिमेंट किसका कहलाएगा, बी का, दिख रहा है। तो वन टू से लेस देन है क्या, वन टू से लेस देन है, है तो ये रिलेशन में चला जाएगा। वन फोर से लेस देन चला जाएगा, टू इक्वल है नहीं जाएगा, टू फोर से चला जाएगा। यानी ए पार्ट यदि बी से लेस देन है तो पेयर में जाएगा या नहीं जाएगा। तो ये जो एग्जांपल यहाँ पर मैंने डिफाइन करा है कि ए और B, B two given set the support the relation from A to, uh, set A to the set B is express by the statement किसका है, लेस देन का। यानी ए और सेट का आप पेयर बना रहे हो तो कौन सा रिलेशन में रखा जाएगा, जो क्या है वो ए पार्ट बी से लेस देन। तो पेयर बना लेते हैं, ये अपना वन है और यहाँ पर जीरो, तो वन का पेयर पहले सारे डिजिट से बनेगा। वन जीरो से छोटा होता है, नहीं होता है, बड़ा होता है ग्रेटर देन, तो नहीं आएगा पेयर। वन का टू के साथ पेयर बन जाएगा, लेस देन है। वन फोर से लेस देन है, पेयर में आ जाएगा। वन एट से, तो ये तीन स्टेटमेंट बन गए। अब थ्री का देखते हैं, थ्री जीरो से ग्रेटर देन है, टू से ग्रेटर देन है, फोर से लेस देन है, तो थ्री फोर का पेयर आ जाएगा, थ्री एट का पेयर यहाँ पे आ जाएगा। अब फाइव का देखते हैं, फाइव अब जीरो से भी ग्रेटर देन है, टू से भी, फोर से एट से लेस देन है, तो थ्री एट का पेयर आ जाएगा। फाइव देखते हैं, फाइव एट से। अब नाइन का देखते हैं, नाइन सबसे डिजिट से कैसी ग्रेटर देन है, तो पेयर नहीं आएगा। तो यहाँ पर पेयर डिफाइन करा है one two one four one eight one three four three eight five eight. ये एक पेयर किसमें जाएगा आपका, लेस देन रिलेशन। ये रिलेशन किसका बनाया मैंने, लेस देन का, ऑर्डर पेयर फॉर्म। यदि ग्रेटर देन का बनाती तो वन किसी से भी ग्रेटर देन नहीं, नहीं आएगा पेयर वन का। थ्री का पेयर यानी थ्री जीरो पेयर आ जाएगा, आ जाएगा थ्री जीरो है, थ्री टू से भी ग्रेटर देन ये पेयर में आ जाएगा, थ्री फोर नहीं आएगा, थ्री एट नहीं आएगा। आप फाइव देखते फाइव जीरो से भी टू से भी हो रही है, तो फाइव जीरो का पेयर बनेगा, फाइव टू का पेयर बनेगा, फाइव फोर का बनेगा, फाइव एट का नहीं बनेगा क्योंकि वो, अ, लेस देन होता है। नाइन का पेपर सबसे बन जाएगा तो पेयर किस में चला जाएगा, वो ग्रेटर देन में। यदि ग्रेटर का रिलेशन बनाते थे लेस देन में फर्स्ट पार्ट बी से कैसा होना चाहिए, छोटा। आप कोई भी एग्जाम्पल लेते हैं, जरूरी नहीं है कि मेरे अकॉर्डिंग ही आप, अ, एग्जाम्पल लें।
ठीक है, क्योंकि रिलेशन का आपका RELATION है। तो RELATION आपको समझ में आ रहा होगा कि ए का सेट का बी के साथ मुझे RELATION बनाना है तो मुझे एक स्टेटमेंट बनाना बताना पड़ेगा, जो स्टेटमेंट एक एलिमेंट को, एक ही एलिमेंट को बी से क्या करेगा, कनेक्ट करेगा। जैसे एग्जांपल यहाँ पर डिफाइन कर रहा है, तो एग्जाम्पल यदि क्वेश्चन में आया डिफाइन द RELATION, तो आप ये स्टेटमेंट लिख सकते हो और एक एग्जाम्पल कुछ भी आप लेके सॉल्व कर सकते हैं। अब यहाँ पर कुछ टाइप ऑफ RELATION की बात कर सकते हैं। तो टाइप्स ऑफ RELATION में पहला होता है बाइनरी RELATION। कौन सा होता है? Binary RELATION। बाइनरी RELATION में आपको दो सेट चाहिए पड़ते हैं, दो सेट कंपलसरी है। कितने सेट? दो, ए और बी। एक अपन सेट ले रहे हैं, A and B are two non empty set, दोनों कैसे हैं? नल सेट है, यानी नल नहीं है दोनों में, दोनों कुछ ना कुछ empty. Not empty set are relation from A to B is a subset of A cross B. उनने ये बोला था जो अपन ए क्रॉस बनाते हैं तो जो RELATION है किसका सबसेट होगा? ए क्रॉस बी का, क्योंकि क्रॉस के सारे एलिमेंट, are के सारे एलिमेंट तो क्रॉस के होंगे, बट सारे एलिमेंट RELATION में नहीं जा सकते। जैसे इसकी बात करें पहले वाले, यदि मैं क्रॉस की बात करते तो बहुत सारे पेयर बनते, वन के पूरे पेयर बनते, थ्री का पूरे पेयर बनते, फाइव का पेयर बनता, नाइन का बनता, नाइन का कोई भी पेयर नहीं बना है। तो यहाँ पर डिफाइन करा है कि आर के सारे एलिमेंट किसमें होंगे? ए क्रॉस बी में होंगे। तो यहाँ पर डिफाइन करा है, क्रॉस इज कैसा डिफाइन करता है? Relation from A to B a subset of किसका होगा? ए क्रॉस बी में सिंबल फॉर्म में डिफाइन कर सकते हैं, है ना। ये जो RELATION है वो किसका सबसेट होता है? ए क्रॉस बी का। सिंबल फॉर्म में डिफाइन कर रहे हैं। यदि RELATION की वैल्यू एक्स वाई आ रही है, पेयर फॉर्म में आई है, कैसी फॉर्म में? पेयर फॉर्म में। तो यहाँ पर फर्स्ट लेटर किसका होगा? ए सेट का, यदि अपन ए क्रॉस बी निकाल रहे हैं। और सेकंड लेटर किसका होगा? वाई, बी का जाएगा। सच that यानी ए RELATION वाई इसमें होगा। जैसे अपन ये एग्जांपल प्रीवियस स्लाइड में अपन लिया था, जैसे डिफाइन करें फर्स्ट लेटर देखो सब में किसके हैं? ए सेट की, क्योंकि ए RELATION बी में डिफाइन हो रहा है। और सेकंड लेटर यानी सेकंड कोऑर्डिनेट किसका है? बी का है। तो यहाँ पर ये डिफाइन करा है, कैसे लिखेंगे आप? एक्स का जो आंसर आ रहा है एक सेट ही आएगा, कैसा आ रहा है? करली ब्रैकेट में एक्स वाई आंसर आ रहा है। तो फर्स्ट लेटर किसका होगा? फर्स्ट किसमें बिलोंग करेगा? एक्स पार्ट किसका होगा? ए में। वाई किसमें बिलोंग करेगा? बी में। यानी एक्स किस RELATION में होगा? वाई में। एक्स वाई यानी आर का जो RELATION एक्स वाई आ रहा है सच that किस फॉर्म में है? एक्स पार्ट ए का होगा, वाई पार्ट किसका होगा? बी में बिलोंग करेगा। ये RELATION फॉर्म में, ये आपको डेफिनेशन हो सकती है बाइनरी फॉर्म में। इजीली आप अच्छे से देखना। डोमेन एंड रेंज, डोमेन और रेंज क्या कहलाते हैं वो समझाती हूँ। फंक्शन में तो क्या होता है, यदि एफ एक्स की इमेज वाई पे बना रहे हैं तो एक्स वाला पार्ट डोमेन कहलाता था, वाई वाला पार्ट डोमेन या रेंज कहलाता था, को डोमेन या रेंज बोलते थे। अब यहाँ पर दो पेयर चल रहे हैं एक्स वाई, तो जो फर्स्ट कोऑर्डिनेट होता है उसको अपन डोमेन बोलते हैं। क्या बोलते हैं? डोमेन। और जो सेकंड होता है उसको बोलते हैं हमेशा रेंज। फर्स्ट पोजीशन पे है कोऑर्डिनेट के तो उसको बोलते हैं अपन डोमेन, और जो सेकंड पोजीशन पे उसको क्या बोलते हैं? कोडोमेन। तो यहाँ पर डिफाइन करा है, इसके लिए एक RELATION डिफाइन करना पड़ेगा कि डोमेन एंड रेंज ऑफ किसका निकाल रहे हैं? RELATION का। तो यहाँ पर डिफाइन करा है let R equal to X Y, X belongs to A and Y belongs to B such that ये एक्स वाई RELATION, ये आप अच्छे से याद करना अच्छे से। Be a relation from a set A to B, किसका RELATION है? ए क्रॉस बी का है।
Then the set of first coordinate of every element of R, उनने बोला कि सेट जो अपन ने बनाया है आर का, उसका फर्स्ट क्या है, कोऑर्डिनेट, किसका, एक्स वाई का, जो अपन रिलेशन बना है फर्स्ट कोऑर्डिनेट ऑफ रिलेशन का क्या कहलाएगा तुम्हारा domain, and the, uh, set of second coordinate of the its every element is called the range. यानी फर्स्ट कोऑर्डिनेट क्या कहलाएंगे उसकी डोमेन, और सेकंड क्या कहलाएंगे उसकी रेंज। यहाँ पर सिंबॉलिकली इसे denote by domain of R, R का डोमेन क्या बन जाएगा एक्स, सच दैट एक्स इसमें बिलोंग करेगा ए, और एक्स वाई किसमें जा रहा था, रिलेशन में जा रहा था, रिलेशन के पेयर से लिया मैंने। सम ऑफ वाई बी में जा रहे हैं, रे-, रेंज को स्मॉल आर से डिनोट कर रहे हैं, किसकी रिलेशन की, तो आर से डिनोट कर रहे हैं, रेंज ऑफ आर पढ़ते हैं इसको, आंसर कितना आएगा वाई, वाई किसका पार्ट था बी का, X Y belongs to R, ये आपके रिलेशन डोमेन और रेंज के हो जाएंगे। अब आता है inverse relation. Inverse just opposite होता है, जैसे अपना रिलेशन है एक्स वाई का, यानी पेयर एक्स वाई बन रहा है, या ऐसा भी बोल सकते हैं यदि आर जो रिलेशन है किसका सबसेट है, ए क्रॉस बी का, तो जो इनवर्स रिलेशन को आर इनवर्स से नोट करते हैं वो सबसेट किसका होगा, बी क्रॉस ए का, जस्ट अपोजिट हो जाते हैं। यानी यहाँ पे यार यदि एक्स वाई किस में जा रहे हैं आपके आर में, तो उसका वाई एक्स किस में जाने लगेगा, आर इनवर्स, जस्ट पेयर उल्टा हो जाता है तो उसको बोलते हैं आर इनवर्स। क्रॉस यहाँ पर बी को ए में करेंगे तो उसके लिए अपन को आर रिलेशन डिफाइन करना पड़ेगा, जब उसका अपन इनवर्स रिलेशन डिफाइन कर सकते हैं। तो मैंने सबसे पहले डेफिनेशन स्टार्ट करी है रिलेशन से। If R equal to X Y, X belongs to A and Y belongs to B, X Y relation में, यानी कि जो ए आर है वो किसका सबसेट होगा, ए क्रॉस बी का। Is a relation from the set A to the set R, uh, then the inverse of R it's a denoted by R inverse. Is a relation from B to A. उन्होंने बोला है जो आपका जो, uh, आर रिलेशन है from the set A to the set किसके बन जाएगा, बी के, किसका बनेगा, बी का होगा आपका रिलेशन, किसका है, बी का, ठीक है, बी सिंबल है यहाँ पर। जो आपका रिलेशन मैंने आपको सिंबल बताया, ए सबसेट ऑफ किसका होगा, ए क्रॉस बी का, यानी ए जो आर रिलेशन है वो ए से सेट बी में बना रहा है। Then the inverse relation denote करेंगे R inverse is a relation of B to किसका बन जाएगा, ए का। ये अच्छे ध्यान से रखना। Defined by R inverse X Y था तो वाई एक्स बन जाएगा, और वाई किस में जाएगा, बी में, एक्स सिंबल तो वही रहेंगे, वाई एक्स फॉर्म में रिलेशन आएगा। अब यहाँ पर डोमेन क्या बन जाएगा, डोमेन यहाँ पर वाई बनेगा, फर्स्ट लेटर क्या है यहाँ पर वाई, तो डोमेन क्या बन जाएगा वाई, एंड रेंज क्या बन जाएगी एक्स, सेकंड कोऑर्डिनेट पे एक्स है तो डोमेन चेंज हो जाएंगे। ये आपका इन्वर्स रिलेशन है, एग्जाम्पल भी फॉर्म में डिफाइन कर सकते हैं। कंपोजिट रिलेशन, कंपोजिट रिलेशन का मतलब है दो रिलेशन की हेल्प से मुझे एक सिंगल रिलेशन बनाना है।
दो रिलेशन की हेल्प से सिंगल रिलेशन बनाना है। जैसे दो रिलेशन में थे, एक फ्रेंड बी का फ्रेंड था और बी सी का फ्रेंड था। एक रिलेशन डिफाइन करा जिसमें एक सेट से बी के रिलेशन बन रहा था, एक सेट डिफाइन करा बी का किससे हो रहा सी का, तो मैं कंबाइन कर दूंगी। ए का रिलेशन किसके साथ बना दूंगी सी, तो उसको जो फर्स्ट ए है वो किस में जा रहा था, आर रिलेशन से था, और सेकंड रिलेशन से कौन सा एलिमेंट लिया अपन ने सी, तो यहाँ पर मिक्सअप को बोलते हैं कंपोजिट रिलेशन। तो यहाँ पर कितने सेट चाहिए पड़ते हैं, थ्री सेट। मैंने डिफाइन करा let A B C be three non empty set, दोनों नॉन एम्प्टी होंगे, and R be a relation from A to B, यानी आर किसका सबसेट है, ए क्रॉस बी का, and S be a relation from B to C, यानी कि एस किसका सबसेट है, बी। ये सिंबल सिंबल समझ में आ रहा है यहाँ भी, यानी जो रिलेशन बना रहा है ए क्रॉस बी के पेयर से बन रहा है और यहाँ पर बी क्रॉस सी के फॉर्म में। अब दोनों को मिक्सअप कर रही, यानी कि मैं आर और एस रिलेशन को सबसेट बना रही हूँ, किसका बना रही हूँ, ए का सी के साथ क्रॉस के साथ। Then the composite relation from the two relation S R and S is a relation from A to C. आपको समझ में आ रहा होगा, इसका फर्स्ट लेटर ये सेकंड सेकंड कॉमन है, तो रिलेशन किसका बना लिया, ए और सी का। इज डिनोटेड बाय, इसको पढ़ते हैं आर कंपोजिट रिलेशन एस, ये और फॉर्म में डिफाइन होता है, सिंगल छोटा भी बना सकते हैं ऐसा, ठीक है, ये सिंबल है इसका। Define by R O S, answer define करा है कितना आ रहा है, एक्स जेड। इसके वेरिएबल सपोज करो मैंने कितने मान लिए, इस कंडीशन में एक्स वाई किस में जा रहा है, आर में, यहाँ पर डिफाइन कर लिया एक्स जेड या वाई जेड बोल सकते हैं, कितना वाई जेड किस में जा रहा है, एक्स में, ठीक है, ऐसे डिफाइन करा है। एक्स जेड आंसर कितना आ जाएगा, इधर कंबाइन करें एक्स वाई वाई सेम है तो आंसर कितना आ जाएगा कंपोजिट में, एक्स जेड किस में बिलोंग करेगा, आर कंपोजिट एक्स, एक्स वाई था आर में, यहाँ पर कितना आ जाएगा वाई जेड, ठीक है। तो यहाँ पर डिफाइन करा है एक्स जेड आंसर आ रहा है, तो एक्स जेड कहाँ से लिया मैंने, एक्स में जा रहा है ए में, और एक्स वाई पेयर्स की हेल्प से लिया। अब देयर एडजस्ट जेड, जो आंसर जेड आ रहा था, क्योंकि ये पेयर मैंने एक्स वाई फॉर्म में लिया है, इस रिलेशन में एक्स वाई किसका था, आर में जा रहा था, और यहाँ पर कितना आ रहा है अपना वाई जेड, किस में जा रहा है, एक्स में जा रहा है। यहाँ पर एक्स ए में जा रहा होगा, वाई बी में जा रहा होगा, वाई बी में जा रहा है, जेड सी में जा रहा है, तो जो रिजल्ट मिलेगा वो कैसा मिलेगा अपन को, यहाँ पर देखें तो, तो यहाँ पर कंपोजिट रिलेशन किसका बनेगा, एक्स जेड का, वाई सेम है, तो ये किसका बन जाएगा आपका वाई कंपोजिट एस का, ठीक है। तो यही डिफाइन करा है, कंपोजिट एक्स जेड का बनेगा, देयर जेड एक्स का था, ए में जा रहा था, और कौन से रिलेशन लिए, एक्स वाई आर की हेल्प से लिया मैंने, आर से निकाला एक्स। देयर एडजस्ट जेड किस में जा रहा है आपका, सी में, जेड किसका एलिमेंट था, सी का था, यहाँ दिख रहा होगा आपको, सी में जा रहा है, बट वाई जेड पेयर से ले लिया मैंने जेड, ठीक है। सिंबल आपको इससे बना सकते हैं, एक्स वाई लिख देना, इसको वाई जेड लिख देना, बी सेम है क्योंकि दोनों में, तो यहाँ पर डिफाइन करा है।
कि एक्स वाई किसमें जा रहे हैं आर में, और वाई जेड किसमें जा रहे हैं एक्स में, तो एक्स जेड किसमें जाएगा आर रिलेशन एक्स में। ये कंपोजिट की डेफिनेशन है, तो आपको ये मैंने यहाँ पे भी डिफाइन करा तो वहाँ पर लिखने की ज़रूरत नहीं, इस पेयर फॉर्म में भी लिख सकते हैं, अपने अकॉर्डिंग भी डेफिनेशन बना सकते हैं, ज़रूरी नहीं है कि मेरी लैंग्वेज लिखें। इसके लिए बस आपको ये डिफाइन करना पड़ेगा आर रिलेशन ए का बी के साथ, एक रिलेशन डिफाइन करेंगे एस किसके साथ, बी का सी के साथ, तो कंपोजिट रिलेशन ए का सी का बन जाएगा, पेयर फॉर्म में आप डिफाइन कर देना। अब अपन पढ़ रहे हैं types of binary, types of binary relation. Types of binary में थ्री टाइप के रिलेशन पढ़ना है। पहला है रिफ्लेक्सिव रिलेशन। रिफ्लेक्सिव का जैसे सेम एलिमेंट का पेयर यदि उस सेट में जा रहे हैं तो वो जाएगा रिफ्लेक्सिव। कैसा? रिफ्लेक्सिव। जैसे एग्जाम्पल डिफाइन करते हैं, डेफिनेशन पढ़ते हैं। अभी अपन क्या कर रहे थे, ए का क्रॉस बी के साथ कर रहे थे, अब ए का क्रॉस मैं ए के साथ ही करूँ, ए का क्रॉस ए, यानी जो रिलेशन मैं बना रही हूँ वो किसका सबसेट होगा, ए क्रॉस ए का। यहाँ पे डिफाइन करा, let A be a non empty set and R is a binary relation A, that is A A R subset of A cross B, then the relation R is called a reflexive relation if X relation X के साथ हो, सेम पेयर होना चाहिए। फॉर एक्स ए में जा रहा है तो उनका पेयर इसमें बिलोंग कर रहा है तो ये हो जाएगा। एक एग्जांपल फॉर्म में डिफाइन करा है, if A equal to one two three, the relation define करा one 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 two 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 three three, यानी कि यदि डिफाइन करें तो वन वन का पेयर होना चाहिए सेम डिजिट का, टू टू का पेयर होना चाहिए थ्री थ्री का है क्या, वन वन का पेयर है, टू टू का है, थ्री थ्री, यानी रिफ्लेक्सिव हो जाएगा। जितने एलिमेंट हैं उन्हीं का पेयर सेम पेयर उसमें डिफाइन है तो रिफ्लेक्सिव माना जाएगा। यहाँ पर डिफाइन करा है देन आर इज अ कैसा है reflexive relation in R since every element of A that is one two three all are A related to itself. One का वन के साथ रिलेशन यानी वन वन पेयर आर में है क्या, है। वन टू का रिलेशन टू के साथ होना चाहिए, तो यहाँ पर टू टू के साथ बिलोंग कर रहा है आर में, वो भी है बिलोंग कर रहा है मतलब है उसमें। थ्री का रिलेशन थ्री के साथ यानी थ्री थ्री का पेयर आर में है, है तो मैंने बिलोंग करा दिया। Hence R is reflexive relation in किसमें डिफाइन है, ए। ये आपका आंसर है। सिमेट्रिक का मतलब समझते हैं। सिमेट्रिक का मतलब है यदि ए और बी किसमें जा रहे हैं आपके, आर में जा रहे हैं, ए और बी का पेयर आर में जा रहा है तो उसका उल्टा पेयर भी किसमें होना चाहिए, आर में। ऐसा है तो उस रिलेशन को बोलते हैं सिमेट्रिक। हर का पेयर उल्टा होना चाहिए हर एलिमेंट के पेयर का। तो यहाँ पे डिफाइन करा R is a relation from the set A, then R is called symmetric relation. क्या बोल रहा है, symmetric relation. If A is related to B, यानी ए का रिलेशन किसके साथ होना चाहिए, बी का, ये दिख रहा होगा। Then B is also relation में किसके साथ होना चाहिए, ए के साथ, उल्टा पेयर भी होना चाहिए। एग्जाम्पल फॉर्म में डिफाइन करा है ए और बी का पेयर किसमें जा रहा है, आर में, तो इंप्लाइज, इस इंप्लाइज का सिंबल होता है बी और ए का पेयर भी किसमें जाना चाहिए, आर में। या मैं ऐसा भी बोल सकती हूँ और रिलेशन फॉर्म में ए रिलेटेड किससे होना चाहिए, बी के साथ, और बी का रिलेशन किसके साथ होना चाहिए, ए के साथ। ऐसा क्वेश्चन में गिवन है तो वो सिमेट्रिक रिलेशन कहलाएगा, उल्टा पेयर फॉर्म में। एग्जाम्पल डिफाइन करा है टू फोर फाइव सिक्स, एक सेट लिया है, उसके हेल्प से मैंने दो रिलेशन बनाए, कितने रिलेशन, दो। डिफाइन करा है आर वन रिलेशन है आपका ये है और are to relation ये। अब मुझे चेक करना है कि जो फर्स्ट और सेकंड जो रिलेशन है वो, अ, सिमेट्रिक है कि नहीं, तो चेक करते हैं। पहला पेयर ले लेते हैं two four, two four R में जा रहा है तो फोर टू इसमें है क्या, है।
कंप्लीट। इसका उल्टा लें तो यही है, यही होगा। अब फोर फाइव किसमें जा रहा है? आर में, तो फाइव फोर है क्या? वो भी है। आप सिक्स सिक्स इसमें जा रहा है तो उसका उल्टा सिक्स सिक्स वही होगा, तो वो भी जा रहा। सारे एलिमेंट के उल्टे एलिमेंट हैं, तो यहाँ पर दस लिखेंगे ए और बी किसमें जा रहा है आर में, तो बी ए बी किसमें जा रहा है? आर इज अ ट्रू। तो रिलेशन कैसा बन जाएगा? Symmetric relation. आप सेकंड रिलेशन डिफाइन करते हैं, टू फोर लेके चली मैं, टू फोर का टू फोर का उल्टू फाइव टू है क्या इसमें क्वेश्चन में? ये लेके चली, four two not belongs to का सिंबल होता है, नॉट बिलोंग्स टू आर, यानी वो सिमेट्रिक नहीं है। टू सिक्स का है, सिक्स टू का है, फाइव, सारे के तो उल्टे हैं इनके, इसका उल्टा नहीं है, यानी कि वो कैसा नहीं है, तुम्हारा सिमेट्रिक रिलेशन नहीं है, उल्टा पेयर भी होना चाहिए। ये एग्जाम्पल अपने अकॉर्डिंग भी ले सकते हैं। अब है तुम्हारा ट्रांसलेशन। ट्रांसलेशन पहले एंटी सिमेट्रिक आएगा, सॉरी सिमेट्रिक पढ़ लिया तो एंटी सिमेट्रिक रिलेशन भी है इसमें। अब if R is a relation from a set A then R is called anti symmetric. Symmetric में क्या लेके चले थे? ए का बी के साथ, तो बी का उल्टा होना चाहिए। अब यहाँ पर ए बी का रिलेशन है और बी का ए का रिलेशन अपन लेके चलेंगे, यानी सेम उल्टा पेयर उसमें है, तो हम आपस में वो कैसे हो जाएंगे? इक्वल, ये आपको प्रूव करना पड़ेगा। यानी ए रिलेशन बी के साथ है, बी का रिलेशन ए के साथ है, तो आपस में कैसा रिलेशन होगा? इक्वल का। तो ये कंडीशन दो ही में हो सकती है, सबसेट में और लेस देन में। तो यहाँ पर एग्जांपल डिफाइन करा है, the set of integer relation किसका बना रहा है? लेस देन इक्वल टू का, यानी ए लेस देन किससे है? बी से, बी लेस देन किसका है? एक, तो आपस में कैसे हो जाएंगे? इक्वल। तो लेस देन का इक्वल टू कैसा हो जाएगा? सिमेट्रिक, एंटी सिमेट्रिक। सबसेट में भी होता है, ए सबसेट ऑफ बी हो, बी सबसेट ऑफ ए हो, तो ए कैसा हो जाएगा? इक्वल। सबसेट का मतलब ए के सारे एलिमेंट किसमें हैं? बी में, और बी के सारे एलिमेंट किसमें हैं? ए में, तो आपस में कैसे हो जाएंगे? इक्वल। तो एंटी सिमेट्रिक में अपन डिफाइन करें तो दो ही रिलेशन वेरीफाई हो सकते हैं, लेस देन इक्वल टू का और सबसेट का। कोई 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 रिलेशन ऐसा है नहीं है कि अपोजिट फॉर्म में ले जाए, आपस में इक्वल आ जाए, ठीक है। तो यहाँ डिफिनेशन, डेफिनेशन पर डिफाइन करें तो लेस देन और इक्वल टू फॉर्म में डिफाइन कर सकते हैं। अब पढ़ते हैं ट्रांसिटिव। ट्रांसिटिव में तीन का पेयर चाहिए पड़ता है, किन का? तीन का पेयर। ए बी के साथ रिलेशन में, बी का सी के साथ रिलेशन में, तो ए का सी का साथ भी रिलेशन में होना चाहिए। ऐसा बोल सकते हैं थ्री फ्रेंड है, one two three, one two three मैं फ्रेंड के नाम दे रही हूँ। वन का रिलेशन किसके साथ? वन टू का फ्रेंड है, टू थ्री का फ्रेंड है, तो टू टू दो में कॉमन है, तो वन और थ्री का भी फ्रेंड बन जाएगा, है ना। तो यहाँ पर डिफाइन करा है ए का पेयर किसके साथ होना चाहिए? बी का। ये क्वेश्चन में बी किसके साथ रिलेशन में है? बी के साथ, तो यहाँ पर ए किसके साथ हो जाएगा? सी के साथ। ए और बी किसमें बिलोंग कर रहे हैं? आर में, तो बी और सी किसमें बिलोंग कर रहे हैं? आर में। बी बी की कॉमन एलिमेंट, तो ए और सी किसमें बिलोंग कर रहे हैं? आर. ट्रांसिटिव जैसा है, कंपोजिट, कंपोजिट जैसा है, बट यहाँ पर रिलेशन की बात नहीं हो रही, रिलेशन के एलिमेंट की बात हो रही, पेयर फॉर्म। डेफिनेशन पढ़ते हैं। If R is relation in a set A then R is called transitive relation if A is related B, यानी ए किससे रिलेटेड होना चाहिए? बी से, और बी किससे रिलेशन में होना चाहिए? सी के साथ। सिंबल अच्छे से देखना। तो अपन रिलेशन बना रहे हैं ए का किसके साथ बना रहे हैं? सी के साथ।
ठीक है, तो यहाँ पर एक एग्जाम्पल डिफाइन करा है कि A equal to one two three एक सेट है, इसकी ऐसे एक रिलेशन बनाया है one three one five one five, दो पेयर कोई भी ले सकते हैं। लास्ट के दो ले लूँ, ये दोनों मैंने ले ली। कॉमन डिजिट कितनी है, फाइव फाइव कॉमन डिजिट है, तो पेयर किसका बनेगा, फर्स्ट पोजीशन वन का और थ्री का बनेगा, वन थ्री इसमें डिफाइन हो रहा हो रहा इन दोनों का पेयर ले लो, सपोज करो वन और वन सेम है, तो यहाँ पर कितना आ जाएगा थ्री फाइव, थ्री फाइव का भी वेरी कर रहा है, तो वो भी क्या बन जाएगा आपका ट्रांसिटिव। तो यहाँ पर डिफाइन करा है आर रिलेशन, रिलेशन किसका है आपका, R relation R is transitive relation if one और थ्री किसमें जा रहा है आर में, थ्री फाइव किसमें आर में, थ्री थ्री ये सेम है तो वन फाइव का पेयर इसमें गिवन है, तो ये कैसा बन जाएगा ट्रांसिटिव पेयर। यानी दो पेयर के हेल्प से थर्ड पेयर यहाँ पर मिल रहा है तो कौन सा रिलेशन है वो ट्रांसिटिव रिलेशन। फिर आता है इक्विवेलेंस रिलेशन। इक्विवेलेंस में ऐसा रिलेशन भी हो सकता है जो तीनों प्रॉपर्टी फॉलो करे, वो रिफ्लेक्सिव भी है, सिमेट्रिक भी है और ट्रांसिटिव भी है, तो उस रिलेशन को बोलते हैं equivalence relation. Let A is non-empty set and R is a relation A, then the relation R is called the equivalence relation. कौन सा रिलेशन है इक्विवेलेंस, हिंदी में बोलते हैं तुल्यकारी संबंध। तो यहाँ पर डिफाइन करा इट इज रिफ्लेक्सिव, यानी ए और ए किसमें बिलोंग करेगा आपका आर में। द सिमेट्रिक ए का बी के साथ, बी के ए के साथ रिलेशन होना चाहिए, यानी सिंबल फॉर्म में A related B, B related A होना चाहिए। ट्रांसलेट में ए और बी किसमें जा रहा है आर में, बी और सी किसमें जा रहा है आर में, तो ए सी डिफाइन होगी। या इस कोरिलेशन के फॉर्म में ए रिलेशन बी के साथ है, बी रिलेशन सी के साथ है, ए रिलेशन सी के साथ, बी और ए और बी किसमें बिलोंग करेंगे ए में। अब यहाँ पर कंफ्यूजन ये हो सकता है कब ये वाली डेफिनेशन लगानी है, कब ये वाली लगानी, कौन सा सिंबल यूज़ करें, कंफ्यूजन बहुत हो सकता है। तो जहाँ भी आपको पेयर का यूज़ हो रहा है, जैसे इन्वर्स रिलेशन का प्रूव करना हो, इंटरसेक्शन के क्वेश्चन करने हो, तो अपन ये वाले पेयर फॉर्म में लें कि बिलोंग कराने में ईजी पड़ता है। बट यदि क्वेश्चन रिलेशन की वैल्यू कुछ डिफाइन करिए कि इक्वल टू का रिलेशन है, लेस देन का है, या कुछ रिलेशन डिफाइन करे, तो अपन ये वाले रिलेशन की वैल्यू रख दें। तो इक्विवेलेंस की रिलेशन यदि क्वेश्चन आया, इक्विवेलेंस रिलेशन प्रूव करने भी आते हैं कि कोई एक रिलेशन डिफाइन है, वो इक्विवेलेंस बैलेंस है कि नहीं, तो यहाँ पर डिफाइन करेंगे वो रिफ्लेक्सिव कंडीशन, ए का पेयर डिफाइन करेंगे सेम चीज़ का, सिमेट्रिक में ए बी का आर के साथ लेके चलेंगे, बी ए बी लेके चलेंगे, इंप्लाइज करना पड़ेगा। ट्रांसफर में ए बी के साथ बी सी के साथ, तो यहाँ पर ए सी बन जाएगा। यहाँ पर उल्टा पेयर इसमें डिफाइन पड़ता है सिमेट्रिक। लास्ट है अपना पार्शियल ऑर्डर रिलेशन, डेफिनेशन भी इंपॉर्टेंट है, अच्छे से पढ़ना आप। A is a non empty set, then R is relation A, then the relation R is called the partial order relation. उन्होंने ऐसा बोला रिलेशन जो तीन कंडीशन इसमें भी फॉलो करे, बट वहाँ पर सिमेट्रिक की जगह पर एंटी सिमेट्रिक, कौन सा है एंटी सिमेट्रिक। रिफ्लेक्सिव वही ए और ए किसमें जा रहा है आर में, तो ए का रिलेशन आर किस ए के साथ होना चाहिए। एंटी सिमेट्रिक में ए बी के साथ, बी ए के साथ गिवन ही, ए बी का और उसका पेयर आर में जा रहा है तो आपस में कैसा आ जाएगा इक्वल का पेयर। ए रिलेशन बी के साथ है, बी का रिलेशन ए के साथ, तो आपस में कौन सा रिलेशन होगा इक्वल। ट्रांसलेट में वही है ए बी आर में जा रहा है, बी सी आर में जा रहा है, तो ए सी किसमें जाएगा आर में। ए रिलेटेड बी के साथ है, बी रिलेशन का सी के साथ है, तो ए रिलेशन सी के साथ होगा, वेयर ए आर फॉर्म। तो यहाँ पर इक्विवेलेंस देख लेते हैं, इसमें तीन प्रॉपर्टी सिमेट्रिक, रिफ्लेक्सिव, सिमेट्रिक और ट्रांसिटिव। यहाँ पर उल्टा पेयर गिवन कराना पड़ता है।
यहाँ पर बस एंटीसिमेट्रिक ये दोनों लेके चलें, इक्वल टू का RELATION आप अच्छे से याद रखने करना। तो यदि आज बात करें तो आज मैंने आपको डेफिनेशन पढ़ाई है कि RELATION क्या होता है और उसके कुछ सिंबल बताए हैं कि आपको कैसे सॉल्व करना है। अब मैं आपसे नेक्स्ट क्लास में मिलती हूँ जिसमें मैं आपको इसके कुछ क्वेश्चन सॉल्व कराऊंगी कि कुछ प्रॉपर्टी हैं, उसको RELATION कुछ गिवन है कि वो रिफ्लेक्सिव प्रूव करना है या ट्रांसिटिव या इक्विवेलेंस या पार्शियल ऑर्डर। क्वेश्चन एग्जाम में बहुत पूछे जाते हैं, तो मैं जब तक आप इसकी अच्छे से डेफिनेशन पढ़ें, सिंबल को अच्छे से समझें। मैं आपसे नेक्स्ट क्लास में मिलती हूँ, जब तक के लिए थैंक यू।